नमस्कार सत्यो कोमें प्रियार के साथ मढ़न पर चैनल पर और आज जानेंगे की कमी के लख्षन उसकी अधिकता या होगा और खेल पोधास को प्रियोग होसके जो कि फसल के उत्पादन उसकी चमग उसकी गुवानवरता उसकी क्वालेटी और उसके प्रतिरोधक कीटों से लड़ने की चमता को डिसाइट करता है कि यह किस प्रकार से पोदा आगे उसका भविश्य होगा तो सारी चीजों को मैनेज करने वाला पोटास होता है अगर आप गयखो की खी खेती करते हैं और दस क्वाल फटादन पर देखे अगर बीस गरेंगे तो तो निकल जाएंगे यह तत्वों की मात्रा है खाद की मात्रा नहीं है खाद में परिवर्टित करेंगे तो ज्यादा हो जाएगी दौब तो इस परकार से तत्वों भूमी से निकाल लिये जाते हैं और जैसे जैसे आप उत्पादन बढ़ता जाएगा आपकी जमिन का वह इस जा सकता है अगर इन खादों को उपयोग करते हैं तो रासाइनी खादें यह ज्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाएगी क्योंकि वेक्टेरिया और जो करवाने वाली चीज़ें होती होती और यह पोरोज बनाती और इसको आपको फटिलाजर रासाइनी खाद का ज्यादा ज बोटास की मत्रा हमारी जमीनों प्रियाब तो हुआ करते लेकिन जैसे नहीं किया वैसे वैसे हमारी फसलों में इन तत्वों की कमी होती गई और कमी के लक्षन क्या दिखते हैं तो अगर देखने जाएंगे तो फसल की जो पत्तियां होते इसके किनारे जो होते हैं वह और प्रारम बकर देते हैं और तीसरी छीज आपको इसमें देखता हां रेखने को मिलते कि दाने जब फसल पक जाती है तो सिकड़ों मिलेंगे फलियों में कम दाने बेटते हैं जितने दाने बेटने की उतने नहीं बेटते हैं जो फलियां रोगों का आक्रमन बहुत जादा होता है और इसको व्रधी रूप जाती है और पतीयां छोटी हो जाती है और तने में जो गाटे होते है're नोट्स होती हैं उनके बीच की दूरी कम हो जाती है तो इसको ज्यादा देने से आपका होगा कि आपकी फसल में जन्य तत्वों की कमी कर देगा अगर पोठास की ज्यादा दिखता दी जाए तो हो सकता है नाट्रोजन की डिफिसंसी दिखाने लग जाए पोधा आपका हों मेंस की तरी किसी चैड़ा ओंगे तो इसके यूवक करते हैं ऊपचेंपादन सही मिल सके की अचली पत्ति lecture कि आपके है उस्का मात्रा को दे देबरा बाद में सब्समात्रा तो वन में प्रसल्ही में कुछ मात्रा करें उसके बाद खड़ी फसल में दे सकते हैं तो उसके बाद तीस प्रतिसत दे दे और उसके बाद जब फूलों आने लगे उसके पहले दे और जब दानों में मिल्किंग सब्सक्राइब करने में समय लगता है यह इस प्रकार से मात्रा देब बाट इसको डिवाइट करते हैं उखात के देने के कही तरीके हैं सबी फस्लों की वूंची व्रद्दý और की लिए बहुत ज़रूरी है और बिर्बाव कर देता है विप्ति wedu allah में इसको सहन करने की शमता को इसको झो समकदार बनते हैं और क्योंडी इंप्रूअब हो यह थो जाता है तोन दूसर स्थे भाइब लख अब जा सकता है npujdo it झानते हैं तो आता है तो इस परकार से उसे खादों में भी दिया है दिया जा सकता है तो किसी रूप में भी दे पर पोटास अब दें अगर आप हमेशा क्राप रोटेशन सारी चीज़ें नहीं मैनेज कर पा रहे हैं तो इसको दें क्योंकि पोटास को बहुत सारी किसान इसका उपयोग नहीं करती है और उसका उपच पर सीधा गुण मत्ता फरक उसके प्राइजिंग कम होता है क्वालिटी कम होती और उसकी लगती है पोटास की मात्रा ओर छोनागाइड को फचले की नोपकर 2-1 पर दल्हानी फचलों में एक एक में एक इस सब्सक्राइब करें और इससे होगा कि उपची क्वालिटी बढ़ जाएगी साइनिंग बढ़ जाएगी और सही जायन कारी रखें और अन्य किसानों से देना न भूले पास इतना ही साथ यो फिर मिलते हैं नेस्टे वीडियो के साथ जैहने